फाइनली one piece का जो आज का जो एपिसोड है 1053 वो आया और मैंने उसको देखा। और जानते हो सबसे खुशी की बात क्या है भाई, इस बार तो एनिमेशन ने पूरा का पूरा चैप्टर अडेप्ट किया है शुरू से लेके एंड तक। एंड आज के एपिसोड के साथ ही one piece का जो एनिमे है वो ब्रेक पे जा चुका है। मतलब अब तुम्हें लगभग एक महीना तक one piece का कोई भी एपिसोड देखने को नहीं मिलेगा। इसका मेन रीज़न तो मेरे को नहीं पता, लेकिन जहाँ तक मेरे को लग रहा है कि वो लोग जो है फाइट को बढ़िया तरीके से एनिमेट करना चाहते होंगे, इस वजह से वो जो है ब्रेक पे जा रहा है। अब हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन अगर मैं गलत हूँ, तुमको पता है क्यों ब्रेक में जा रहा है, तो तुम मुझे कमेंट में बता देना। ओके, तो चलो बात करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के जो एपिसोड था वो पूरी तरह से कहेंगे मतलब सबसे ज़्यादा फोकस किया था आज के एपिसोड ने Sanji पे। एंड साथ ही साथ Sanji के बॉडी में कुछ फेर बदलाव हो रहे हैं, कुछ चेंजेस आ रहे हैं जिसको तुम सब जो है एनिमे वाले देख सकते हो। अब बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि ये कैसे करके हुआ, भाई जज का एक्सपेरिमेंट है। एंड अभी फ्यूचर में जब नए नए एपिसोड्स आएंगे ना, वहाँ पर तुम देखना भाई Sanji किस तरह से क्वीन को फुटबॉल बनाता है। अब देखो यही नहीं, इसके अलावा दूसरे जगहों पे भी फोकस किया गया, जैसे मोमोनोस्के जो है बड़ा सा ड्रैगन तो बन गया, लेकिन वो काइडो जितना फ्लेम क्लाउड्स को क्रिएट नहीं कर पा रहा। साथ ही साथ यामाटो तो उसकी हेल्प कर ही रही थी, लेकिन अब उसको जो है बॉम्ब्स को डिफ्यूज़ करने के लिए जाना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे जो है बॉम्ब्स ना ओनिगाशिमा के अंदर हैं। एंड वो अगर फटे और वो गिर गया फ्लावर कैपिटल के ऊपर ला करके लैंड कर दिया काइडो और वो फट गया, तो बाकी तो तुम समझदार हो कैसे क्या हाल होगा पूरा वानो कुनी का। एंड जो मोमोनोस्के है उसको लेकर के आने वाले टाइम पे और भी चीज़ें जो है दिखाई जाएंगी, वो किस तरह से ओनिगाशिमा को गिरने से रोकेगा वो भी तुम देखना, मज़ा आएगा। वैसे तुम्हें क्वीन का ये सांप वाला अवतार कैसा लगा भाई? जब ये मांगा में आया था ना, मुझे सबसे ज़्यादा अजीब लगा था, और बहुत सारे one piece फैन को भी अजीब लगा था कि यार क्या से क्या हो गया। एक हेलीकॉप्टर बन रहा था टाइसेरोकॉप्टर, वो फ्रैंकी वर्सेस सासाकी का फाइट में, उधर क्वीन सांप बन रहा है, और रुको अभी किंग का आना बाकी है, वो गुलेल बनेगा। वैसे तो यार एक फनी पार्ट भी था जहां पर यार क्वीन को उसका ही बॉडी दो दो मिसाइल मार देता है, जिस वजह से Sanji छूट जाता है। और उसके बाद हम जो है देख सकते हैं कि Sanji ज़ॉम्बी की तरह चल रहा था, उसकी हड्डियां टूट गई थी, लेकिन फिर वो दोबारा ठीक हो जाता है। भाई ये पावर है Sanji का, और आने वाले टाइम पे तुम Sanji को देखना वो क्या क्या नहीं करता है। वैसे चॉपर इस चीज़ को देख करके हैरान तो था, चॉपर ही नहीं जितने भी लोग वो फाइट को देख रहे थे वो लोग सब हैरान थे। साथ ही साथ इससे भी ज़्यादा खतरनाक वाला चीज़ पे फोकस किया गया है भाई रॉब लूची, वो जो है CP0 के बाकी के जो एजेंट्स जो वानो कुनी में आए हुए हैं उन लोगों को बताता है कि उनका जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो है निको रॉबिन को कैप्चर करना, ऊपर से ऑर्डर आए हुए हैं। साथ ही साथ CP0 बेफिक्र है कि काइडो जो है वो हारेगा नहीं, वो जीत जाएगा, और अगर वो हार जाता है तो फिर वानो कुनी जो है वर्ल्ड गवर्नमेंट अपने अंडर ले लेगी, जो कि इतना आसान नहीं है लेना। वैसे मुझे एक बात तो पता है अच्छे से, तुम सब गियर फाइव देखना चाहते हो, लेकिन उसको आने में टाइम है, जून ना शायद जुलाई में आएगा, लेकिन तब तक ये जो फाइट्स चल रहे हैं ना, जो होने वाले Sanji versus Queen, King versus Zoro, Killer versus Basil Hawkins, Big Mom versus Law and Kid, ये बहुत ज़्यादा तबाहीदार मैच होंगे। और हाँ एक फाइट है जो मुझे ज़्यादा कुछ इंटरेस्ट नहीं लगा, वो था यार राइजू वर्सेस फुकुरोकुजी। इन दोनों के फाइट में मुझे कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट है नहीं। एंड देखो मेन हाईलाइट तो आएगा ही यार, लूफी जब अवेकन होगा उसमें टाइम है अभी। वैसे ओवरऑल बात करूँ तो एपिसोड अच्छा था, बढ़िया एपिसोड था, मांगा को बढ़िया तरीके से एनिमे में अडेप्ट भी किया एंड पेसिंग भी सही था। और देखो one piece ब्रेक में जा रहा, जब आएगा तो धमाकेदार एनिमेशन के साथ आएगा। एंड हाँ देखो कमेंट बॉक्स में कुछ और भी पूछना है तो पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर मैं रेटिंग का बात करूँ तो मैं इसको दूंगा eight out of ten. Okay, तो यही था आज का वीडियो। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तुम्हारे पास नोटिफिकेशन चल जाएगा। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।